Hey guys, welcome back to my channel Deepika Style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है ये moong dal. तो बहुत टेस्टी और पौष्टिक होती है moong dal और बहुत हेल्दी होती है। तो moong dal को हम दो तरीके से बना सकते हैं, डायरेक्ट भी बना सकते हैं और बॉईल करके भी बना सकते हैं। तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखना, I hope आपके लिए हेल्पफुल रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं।
अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो moong dal बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ सामग्री ली है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे छिलका लगी हुई moong dal ली है। आप बिना छिलके की moong dal भी ले सकते हैं। तो moong dal को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और पानी इसका अलग कर लिया है और एक बाउल में निकाल लिया है। तो ये दाल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में और बहुत पौष्टिक होती है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक हरी मिर्च ली है जिसको चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर है उसको भी चॉप कर लिया है छोटे टुकड़ों में। नेक्स्ट यहाँ पर लहसुन है आठ से दस कलियाँ बारीक कटी हुई और थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ अदरक है। नेक्स्ट यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है और नेक्स्ट यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई मसाले लिए हैं, जैसे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो ये सभी चीज़ें हम यूज़ करेंगे दाल को बनाने में। तो चलिए हम आगे की तैयारी शुरू करते हैं। तो दाल में तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें ली हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे हींग ली है थोड़ी सी और नेक्स्ट यहाँ पे सूखी लाल मिर्च है, साबुत लाल मिर्च है चार से पाँच। नेक्स्ट यहाँ पे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है। ये सभी चीज़ें हम दाल को बॉईल कर, करने के बाद उसमें जो तड़का लगाएंगे उसके लिए सामग्री ली है मैंने। नेक्स्ट यहाँ पे ये बारीक चॉप किया हुआ धनिया पत्ती है, तो इसको हम गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे। तो चलिए फिर दाल बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने एक प्रेशर कुकर चढ़ाया हुआ है और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है। इसमें हम जो ऑयल लिया था दो बड़े चम्मच उसको ऐड करेंगे और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है तो हम अपनी सारी सामग्रियाँ इसमें ऐड करेंगे। तो ऑयल गर्म हो चुका है, ये देखिए। हम इसमें अदरक और लहसुन डाल देंगे और इसको हम भून लेंगे थोड़ी देर ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अब नेक्स्ट हमने यहाँ पे जो हरी मिर्च काट के ली हुई थी उसको ऐड कर देंगे। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, मीन्स आप कितना तीखा खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। तो इनको हम भून लेते हैं पहले। तो अभी यहाँ पे हम टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी हम अच्छे से भून लेंगे। पहले हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और फिर इनको हम भून लेंगे अच्छे से।
तो टमाटर भी अच्छे से भुन चुका है। अब हम यहाँ पे जो ड्राई मसाले लिए थे, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, और साथ ही साथ हम जो नमक है वो डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिलाकर और एक मिनट के लिए भून लेते हैं। तो मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हमने यहाँ पे जो दाल ली थी उसको ऐड कर देंगे। आप यहाँ पे बिना छिलके की दाल भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे छिलका लगी हुई दाल, moong dal बना रही हूँ। तो दाल को भी हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसको हम थोड़ा एक मिनट के लिए भून लेंगे पहले। तो दाल अच्छे से भुन चुकी है। अब इसको बॉईल करने के लिए हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड करूँगी। आपको कितना थिक रखना है, कितना पतला रखना है, आप उसके हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं इसमें। तो चलिए हम कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं और इसको बॉईल होने देते हैं। तो दाल बॉईल हो चुकी है, ये देखिए। तो अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसमें तड़का लगाना है तो हम तड़के की तैयारी शुरू करते हैं। तो दाल को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। आप इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं और तड़का लगाते हैं तो तड़, इसका दाल का जायका बहुत बढ़ जाता है, स्वाद बहुत बढ़ जाता है, इसलिए हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा पैन चढ़ाया है गैस पे। इस पर मैं डालूँगी जो एक चम्मच घी लिया था उसको ऐड करूँगी। घी मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा ज़ीरा ऐड कर देंगे। जीरा आप स्किप कर सकते हैं अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो। Then इसके बाद मैं यहाँ पे हींग डाल देती हूँ और उसके बाद साबुत लाल मिर्च जो ली थी। तो इसकी फ्लेम को आप गैस की फ्लेम को एकदम लो रखिएगा, वरना ये जो चीज़ें हमने डाली हैं वो जल भी सकती हैं। तो गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं अब। अब हम इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर जो लिया था वो डाल देते हैं। तो अब हम इसमें दाल में तड़का लगा देते हैं। सिंपल सा ऊपर से ही डालना है, ये देखिए। और इसको हल्की सी चम्मच से हम इसको मिक्स कर देते हैं थोड़ा सा। तो दाल बनकर हमारी एकदम तैयार है, ये देखिए तड़का भी लग गया है। तो अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो moong dal बनकर एकदम तैयार है। तो इसको थोड़ा सा और टेस्टी बनाने के लिए हम इसको ऊपर से घी ऐड करेंगे। अगर आप घी नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा घी ऊपर से डाला हुआ है और गार्निशिंग के लिए हम धनिया पत्ती जो रखी हुई थी उसको ऐड करेंगे। परफेक्ट। तो अभी हमारी दाल, moong dal तैयार है, बिल्कुल गर्मा गर्म हम इसको सर्व कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या कोई अदर एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।